नमस्कार मित्रों, Sandeep Gyan यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। एक लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशन के साथ जो निकल रहा है पुलिस विभाग से। तो पुलिस विभाग में कांस्टेबल और एसआई के जो सब इंस्पेक्टर के पदों पे बम्पर वैकेंसी निकली हुई है। यदि आप बारहवीं पास हैं तो ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। किस प्रकार ये फॉर्म अप्लाई करना होगा, क्या जॉब की लोकेशन होगी, संपूर्ण डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो पे चलने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो हम सबसे पहले आपको यहाँ दिखा देते हैं पदों का विवरण है। आप देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के पदों पे ये भर्ती निकली हुई है। टोटल वैकेंसी आप यहाँ देख सकते हो इकहत्तर सौ दस वैकेंसी आपको यहाँ मिल रही है। सात हजार एक सौ दस वैकेंसी यहाँ टोटल आपको मिल रही है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी योग्यता की। योग्यता क्या रखी गई है तो मित्रों आप यहाँ योग्यता इसकी देख सकते हो। कांस्टेबल पद के लिए बारहवीं जो बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण, मतलब बारहवीं के लिए, सॉरी कांस्टेबल के लिए बारहवीं पास और सब इंस्पेक्टर के लिए ये स्नातक होना अनिवार्य है। आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री होना अनिवार्य है। अभी हम बात करते हैं इसमें आयु सीमा की। तो आपकी आयु सीमा क्या होनी चाहिए तो आप यहाँ देख सकते हो आपकी आयु सीमा 18 से लेके 25 ईयर्स, ठीक है, ये हो गई कांस्टेबल के लिए 18 से लेके 25 ईयर्स कांस्टेबल के लिए, और 18 से लेके 27 ये हो गया जो एसआई के पदों पे भर्ती निकली हुई थी उनके लिए। अब जो आरक्षित वर्ग हैं उनको नियम अनुसार छूट दी जाएगी। अब बात करते हैं जॉब लोकेशन की। तो आपकी जो जॉब लोकेशन रहेगी वो रहेगी हरियाणा, जो राज्य है उससे ये जॉब निकला हुआ है। यदि आप का जो सिलेक्शन होगा वो हरियाणा में होगा और आपकी एग्जाम वगैरह सेंटर भी हरियाणा में ही होंगे। अब हम बात करते हैं आवेदन शुल्क की। तो यहाँ देख सकते हो मित्रों आप आवेदन शुल्क तो तेरह रुपये, अठारह रुपये, इसकी अधिक जानकारी आप ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख लेना कि ये किस किस कैटेगरीज के लिए कितने कितने जो आवेदन शुल्क का रखा गया है। तो हम सीधा इसकी लास्ट डेट आपको दिखा देते हैं। तो लास्ट डेट से पहले पहले आप online अप्लाई कर सकते हैं। अंतिम तिथि देख सकते हैं आप यहाँ 2 जुलाई इसकी अंतिम तिथि रखी गई है। 2 जुलाई तक आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ भी देख सकते हो। यदि आपको डिस्क्रिप्शन चेक नहीं करनी आती है तो आप यहाँ भी देख सकते हो, यह है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको वहाँ रिक्रूटमेंट का लिंक मिल जाएगा। रिक्रूटमेंट में आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है या online करना, वहाँ सब कुछ मिल जाएगा। यदि हमारे चैनल पे कोई फेक न्यूज़ दी जाती है तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपके कमेंट का जवाब देंगे कि ये न्यूज़ फेक है या नहीं। रेलवे डी ग्रुप की बात करते हैं तो रेलवे डी ग्रुप की एग्जाम है वो होने जा रही है 12 अगस्त से। अलवर का भास्कर यदि आप पढ़ोगे तो उसमें आपको मिल जाएगा।
आज का गवर्नमेंट जॉब कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कर देना और यदि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।